Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले UCO bank के बारे में और UCO bank commercial banking company है और ऑलरेडी ये मेरे पोर्टफोलियो में है, इसलिए मैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ। और ये बैंक है कैसा, इसके बारे में पूरा डिटेल दूंगा, उसके बारे में हम एनालाइज करेंगे और इसका फाइनेंशियल्स कैसे है, इसके प्रॉफिट में है या लॉस में है, सारी चीज़ें मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। और इस पर आपको क्या करना चाहिए, इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, अगर कोई इन्वेस्टेड है तो उसको होल्ड करना चाहिए या क्या करना चाहिए, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखो, चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो, ठीक है। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी, इसका विकीपीडिया और इसके विकीपीडिया में क्या बताया देख लो। UCO bank formerly United Commercial Bank करके जाना जाता था, ठीक है। और इस्टेब्लिश इन 1943 कोलकाता में is one of the nationalise bank in India है। नेशनलाइज बैंक, गवर्नमेंट बैंक को नेशनलाइज बैंक बोला जाता है। और during F Y twenty twenty and twenty one its total business was three point two lakh crore. तो बिजनेस तो देख लो कितना ज़बरदस्त किया है, 3.2 लाख करोड़ का बिजनेस यहाँ पर ये बता रहे हैं, ठीक है। बेस ऑन 2020 के डेटा के हिसाब से it is rank 80 on the Fortune India's 500 list. तो 80 नंबर पे आ रहा है इसका, 500 के फॉर्चून लिस्ट में अगर इसका नाम है तो एटी वे, एटीन्थ रैंक पे ये बैंक का नाम आ रहा है, ठीक है। UCO bank was rank 1940 in 48 के अंदर फॉर्ब्स के ग्लोबल में two thousand, two thousand list of year 2018, ठीक है। तो लिस्ट ये दो, UCO bank was rank 1948 in Forbes global 2000 list के अंदर, ठीक है। तो 2000 की लिस्ट में निकाला गया था तो टू नाइनटीन फोर्टी एट इसका रैंक आ रहा था वो टाइम पे, ठीक है। और वो साल कौन सा था, और 2018 का। 2018 में ये रैंक पे चल रहा था ये, और अभी देखो उसका रैंक 80 पे आया। ये 2000 की लिस्ट निकाली थी फॉर्ब्स का, और ये, और यहाँ पर ये 500 का लिस्ट है, यहाँ पर आपको नज़र आएगा, ये 500 का लिस्ट है और ये 2000 की लिस्ट। तो 2000 की लिस्ट में ये 1948 पे था रैंक इसका, और ये अभी 500 की लिस्ट में 80 के रैंक पे है। तो ज़बरदस्त इसका बिज़नेस तो यहाँ पर इन्होंने बताया है एज़ पर डेटा, और मैं डेटा यहाँ पर आपको फुल डिटेल में भी दिखा दूँगा। इसके और थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। और इसके फाउंडर कौन थे, तो ये घनश्याम दास बिरला, ये इसके फाउंडर थे, ठीक है, बिरला कंपनी के। तो वो इसके फाउंडर थे। फिर बाद में ये इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन हो गई है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसकी पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है जो ये हैंडल करती है, ठीक है। अभी हम इसका थोड़ा वेबसाइट देखेंगे तो वेबसाइट में दिखा देता हूँ। ये है बैंक का वेबसाइट, UCO bank का वेबसाइट है, ये इसका होम है और जो भी इसकी सर्विसेज है और क्या अट्रैक्टिव है ये बैंक के अंदर उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है इसका और क्या आ, सबसे अलग है या सबसे बेनिफिशियल है इसमें, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो भी है, और बहुत भर भर के है डेटा यहाँ पर, जो भी देखना है आप यहाँ पर देख सकते हो। तो थोड़ा बहुत यहाँ पर जो भी अवेलेबल है मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो ये कार लोन का बता रहा है, कार लोन कितने परसेंट से स्टार्ट है यहाँ पर, और और भी कुछ डेटा यहाँ पर आएगा तो स्लाइड होते रहेगा, तो उस पर आप देख सकते हो, ठीक है। होम लोन का क्या रेट है, सारी चीज़ें यहाँ पर है तो बताई हुई है, आप देख सकते हो, वो स्लाइड होते रहेगा और क्या रेट है ये सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल साइट पे है, ठीक है। तो और मैं आपको इसका अभी फाइनेंशियल दिखा दूंगा। देखो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं ब्याज दर का, तो कार लोन का कितना है और गृह गृह ऋण मतलब होम लोन कितना है, ठीक है। और यहाँ पर M C L R link, वो एक उसके बारे में जानना है तो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। और व्यक्तिगत ऋण वो भी यहाँ पर बताया हुआ है, व्यक्तिगत यानी पर्सनल लोन, तो जो भी यहाँ पर है तो उसके बारे में डिटेल में आपको जानना है तो आप यहाँ पर देख सकते हो अंदर जाके, ठीक है। तो ये हिंदी में है, हिंदी में बताया गया है, आपको देखना है तो इसको इंग्लिश में करके भी आप देख सकते हैं, लैंग्वेज वगैरह चेंज करके, ठीक है। अभी मैं आपको इसका फाइनेंशियल दिखा देता हूँ, इसके फाइनेंशियल्स और इसके थोड़ा शेयर के डिटेल दे देता हूँ। तो शेयर एनालाइज करके हम इसके फाइनेंशियल भी देखेंगे। तो देखते हैं इसका पहले शेयर एनालाइज कर लेते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों मनी कंट्रोल पे हम इसका UCO bank का एनालाइज करने वाले हैं। तो मनी कंट्रोल इसके बारे में क्या बता रहा है ये देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये N S E B S E दोनों पर ट्रेड होता है, ठीक है। और इसका बावन वीक लो है टेन पॉइंट सेवन फाइव और इसका हाई है बावन वीक हाई फिफ्टीन पॉइंट नाइन्टी का है। तो काफ़ी गिरा हुआ है ये शेयर और फ़िलहाल अभी बावन वीक लो के आसपास है। और यहाँ पे इसका स्वॉट एनालाइज देख लो तो उसमें सबसे पहले स्ट्रेंथ जो बता रहा है तेरह स्ट्रेंथ बता रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है। वीकनेसेस एक है, वीकनेसेस में भी मतलब डरने की कोई बात नहीं कि वीकनेसेस जस्ट एक है और तेरह स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ है इसके। अपॉर्चुनिटी भी दो बता रहे हैं और थ्रेट ये कंपनी में कुछ भी नहीं है। तो फ़िलहाल स्वॉट एनालाइज में तो ये अच्छे मार्क्स इसको मिल रहे, अच्छा इसका पॉजिटिव चीज़ आपको पता चल रही है। देखो स्ट्रेंथ में सबसे पहले इसका क्या बताया है कि rising net cash flow and cash from active operating activity. अभी राइजिंग नेट कैश फ्लो मतलब कैश फ्लो अच्छा खासा है, पैसे का आना जाना कंपनी में बिजनेस में लगा रहता है, ठीक है, बैंक में, ठीक है। तो कैश फ्लो अच्छा है ऑपरेटिंग एक्टिविटी के लिए। और और भी बारह और भी है, यहाँ पर एक ही बताया ये ऊपर, ठीक है। वीकनेसेस ऐसे एक ही है और यही है वो वीकनेसेस जो एक में से। और इसका क्या बता रहा है, price below short term, short medium and long term. तो प्राइस वीक बता रहा है, वीक मोमेंटम बता रहा है, थोड़ा सा प्राइस में थोड़ा गिरा हुआ है, उस वजह से एक ही वीकनेसेस है। अपॉर्चुनिटी दो बता रहा है जिसमें decrease in NPA in recent results. तो डिक्रीज इन एनपीए मतलब यहाँ पर कि सबसे बेस्ट चीज़ होती है कि एनपीए ही बैंक का खतरा होता है, जो लॉस के लिए उसी को रिस्पॉन्सिबल माना जाता है, क्योंकि किसी भी कंपनी का लॉस या किसी भी कंपनी के डूबने के या बैंक के डूबने के चांसेस एनपीए पर ही होता है। तो इसके एनपीए जो होता है नॉन परफॉर्मिंग असेट, जो हमने या किसी कस्टमर ने एक लोन लिया है बट वो चुका नहीं रहा है तो वो एनपीए कहलाता है। वो चुका ही नहीं रहा है मतलब एनपीए हो गया। अगर थोड़ा थोड़ा करके दे रहा है, कुछ भी करके उसने पे कर रहा है, मतलब उनका एनपीए कम होते जा रहा है, ठीक है। तो लोग जो नहीं दे रहे तो वो भी पैसा देना चालू करते हैं, तो एनपीए कम होता है, तो ये अच्छी बात होती है। No threat for this stock, मतलब कुछ भी डर नहीं है कंपनी में इन्वेस्ट करने का। और इसका मार्केट कैपिटल देखो ज़बरदस्त है, यहाँ पर चौदह हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैपिटल है। लगभग उनचालीस परसेंट तक इसकी डिलीवरी उठाई जा रही है। फेस वैल्यू इसका दस का आ रहा है, यहाँ पे P B zero point seven two का आ रहा है, पी बीस का आ रहा है, पी थोड़ा सेक्टर पी के आसपास है या सेक्टर पी से थोड़ा सा महंगा है। अर्निंग पर शेयर अच्छा नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर एडवांस चार्ट की बात करेंगे तो देखो चार्ट इसका क्या बता रहे हैं, इसका वन ईयर का चार्ट देख लो, लगभग लगभग चौदह रुपये से ये हाई से ये ज़बरदस्त गिरा है। ये एक साल के अंदर ही रिसेंटली गिरा है तो ज़बरदस्त गिरावट आई है और तब भी इसने लो बना दिया था और उसके बाद थोड़ा देखो अपसाइड जाते हुए नज़र आ रहा है। फिर इसने एक अच्छा खासा अप दिया था 15.90 का, फिर से डाउन साइड दिया, फिर से थोड़ा अप दिया, फिर डाउन, फिर अप, फिर इसी तरीके इसी तरीके से इसने परफॉर्म किया हुआ है। और इसका जो लो है ये देखो, ये जो लो नज़र आ रहा है, ठीक है, तो ये है ग्यारह पॉइंट पाँच का, ठीक है। और, और यहाँ पर एक दस पॉइंट, ये दस का एक कुछ लो है टेन पॉइंट सेवन फाइव का, तो ये लो अभी भी इसका सपोर्ट बना है। तो एक साल का तो लो आपने देख लिया कि क्या है, तो ये एक सपोर्ट बन जाता है जो अभी है। और पाँच साल का अगर देखेंगे तो पाँच साल में गिरावट ही नज़र आई है। पाँच साल के अंदर स्टार्टिंग में ये थोड़ा सा बढ़ गया था 2020 2017 के टाइम का ये देख लो, और 34 का लोड था वो टाइम पे, और इसने हाई मारा था, इसने लगभग लगभग 44 के आसपास का एक हाई नज़र आ रहा है। फिर वहाँ से ये लगभग गिर गया 44.75 से ये गिरते आया, फिर थोड़ा सा अप साइड दिया था 38 का, फिर थोड़ा डाउन, फिर अप थोड़ा, फिर डाउन, फिर इसने डाउन साइड ही दिखाया है, थोड़ा सा अप जाता है बट डाउन साइड ही इसका ट्रेंड नज़र आया है पाँच साल के अंदर। और मैक्स की बात करेंगे तो स्टार्टिंग में देखो मैक्स में इसने लगभग 2003 से आई हुई है कंपनी मार्केट में, और 2003 से ये कंपनी ने देखो सोलह रुपये का लो था, तब से ये मतलब देखो आज भी हम लोग जो भाव पे है वो आज भी वो 2003 के आसपास के भाव पे ही है। देखो मतलब मार्केट घूम फिर के वही और उससे भी नीचे आ गए हम लोग, 2003 से भी अभी भी नीचे है, बहुत ज़बरदस्त गिरावट है। मतलब इतने साल के अंदर लगभग लगभग आप सोच सकते हो बीस साल पकड़ के चल सकते हो, उन्नीस बीस साल हो गए हैं। इतने साल में कुछ भी परफॉर्मेंस ये कंपनी में दिखा नहीं, यही समझ लो। क्योंकि देखो यहाँ से ये बढ़ा तो एक दो हज़ार तीन से 2008 में मतलब पाँच साल के अंदर इसने 88 का प्राइस दिया आपको 88 89 का, फिर उसके बाद गिरा, फिर उसके बाद एक ज़बरदस्त उछाल दिखाया इसने, 152 का हाई बनाया, फिर उसके बाद देखो ज़बरदस्त गिरा। मतलब इसमें गिरावट आती है एक बड़े हाई के बाद, बट हाई भी एक अच्छा आया है। बट अभी ये गिरावट के बाद थोड़ा सा एक हाई आता है छोटा सा, फिर इसके बाद गिरता है, फिर एक हाई अच्छा हाई आ जाता है, फिर देखो ज़बरदस्त गिरते जाता है, फिर अभी गिरा हुआ ही है, ठीक है। तो मैक्स में इसने लोगों को लॉस बहुत कराया है। इसके पीछे की वजह जानेंगे हम, इसके फाइनेंशियल देखेंगे, इससे हमको कुछ आइडिया आ जाएगा और आपको भी आइडिया आ जाएगा कि इसमें ऐसा क्यों हुआ है, ठीक है। और इसका प्राइस एंड परफॉर्मेंस देखो, प्राइस प्राइस परफॉर्मेंस इसका तो वन वीक का भी जस्ट थोड़ा बहुत रिटर्न नज़र आ रहा है पौने दो परसेंट का, और बाकी तो लॉस ही है। सेवन परसेंट का लॉस एक महीने में, तीन महीने में ग्यारह बारह परसेंट का लॉस वाई टी डी में, यानी जनवरी से अभी तक नौ परसेंट का लॉस एक साल के अंदर, सोलह परसेंट का लॉस तीन साल के अंदर, थर्टी फाइव परसेंट का या थर्टी सिक्स परसेंट का लॉस कस्ट इन्वेस्टर को इसने कराया है, ठीक है। मतलब उसका पोर्टफोलियो डाउन कराया है इसने इतना। और UCO bank का यहाँ पर दिसंबर का नेट सेल्स बता रहा है, यानी इंटरेस्ट इनकम बता रहा है, जो अब बता रहा है देखो ईयर ऑन ईयर। तो दिसंबर का यहाँ पर सेल्स तो अच्छा खासा नज़र आ रहा है कि अप हुआ है। और ये जनवरी का रिजल्ट, जनवरी थर्टी फर्स्ट जनवरी को इसका रिज़ल्ट आया था दिसंबर क्वार्टर का, तो वो तो अच्छा ही नज़र आया है। यहाँ की जनता भी देखो हंड्रेड परसेंट बाई का रिकमेंडेशन दे रही है, यानी इसको बाई करना ही चाहिए ऐसा ये बोल रहे हैं। और ठीक है, और यहाँ पर देखो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने ये कब ख़रीदा था, एक्विजिशन लिया था, ये 2016 में लिया था, ठीक है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का यहाँ पर उन्होंने इसको ख़रीद लिया था, इसका एक्विजिशन कर लिया था UCO bank को, तो ये पूरी गवर्नमेंट के अंडर में आ गए 2016 से। और यहाँ पर रिवेन्यू देख लो, यहाँ पर नज़र आएगा स्टैंड अलोन रिवेन्यू जो बता रहा है इसका, यहाँ पर 2017 का है देखो 16,000 करोड़ का यहाँ पर 2017 में, फिर 14,000 करोड़, फिर 14,300, फिर 15,134 करोड़, फिर 14,400। तो लगभग लगभग रिवेन्यू एक ही रेंज में रहा है पाँच साल से, फिर भी प्रॉफिट में नहीं है कंपनी या बैंक, ठीक है। तो लॉस देखो पहले 2017 में अठारह सौ अठारह सौ करोड़ का लॉस है, फिर चार हज़ार चार सौ करोड़ का लॉस, फिर चार हज़ार तीन सौ करोड़ का लॉस, फिर दो हज़ार चार सौ करोड़, फिर वन सिक्सटी सेवन करोड़ का प्रॉफिट है। जस्ट अभी रिसेंटली प्रॉफिट हुआ है कंपनी को, मतलब ये लॉस मेकिंग ही बैंक है। और यहाँ पर शेयर होल्डिंग की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा शेयर प्रमोटर के पास है 95.39 परसेंट, मतलब पूरा का पूरा प्रमोटर के पास है। मतलब लगभग लगभग समझ लो कि गवर्नमेंट के पास ही पूरी शेयर्स हो गए हैं, बाकी किसी के पास नहीं है। थोड़ा सा पब्लिक के पास तीन परसेंट का है और डीआईएस के पास देखो लगभग वन पॉइंट टू एट है। डीआईएस मतलब म्यूचुअल फंड है, तो चार म्यूचुअल फंड ने इसमें इसमें पैसा लगाया है और बाकी कोई इन्वेस्टर्स है। और एफआईएस का भी थोड़ा बहुत लगा है, तेईस एफ का भी पैसा इसमें लगा है। तो इसमें सभी का इन्वेस्टमेंट है, लेकिन सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इसमें प्रमोटर का है। तो प्रमोटर का अच्छा खासा इसमें इन्वेस्टमेंट है। तो फ़िलहाल यहाँ पर यही नज़र आ रहा है कि ये शेयर में सभी का तो इन्वेस्टमेंट है, बट ये गवर्नमेंट कंपनी है और फ़िलहाल लॉस करते हुए नज़र आई है, लेकिन अभी रिसेंटली जो प्रॉफिट नज़र आया है तो अच्छा खासा बता रहा है लास्ट दिसंबर से अभी के दिसंबर में, ठीक है। अभी हम इसका थोड़ा डिटेल में फाइनेंशियल देखेंगे, उससे आपको आइडिया आ जाएगा कि इसका फाइनेंशियल किस तरीके के थे, खर्चा कहाँ जा रहा था, क्या हो रहा था, ये सारी चीज़ें डिटेल में आपको पता चलेगी। तो देखते हैं आगे इसके फाइनेंशियल्स। तो दोस्तों यहाँ पर स्क्रीनर पे हम इसका फाइनेंशियल देखने वाले हैं और यहाँ पर फाइनेंशियल में स्क्रीनर पे प्रॉपरली बताया होता है। और सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे इसका प्रॉज एंड कॉन्स। तो प्रॉज में यहाँ पे पॉजिटिव चीज़ें होती है और कॉन्स में नेगेटिव। तो पॉजिटिव एक ही चीज़ बता रही है, जो इसका जो स्टॉक है वो बुक वैल्यू से 0.71 टाइम्स ट्रेड कर रहा है इस, ठीक है। और यहाँ पर कॉन्स में नेगेटिव देखो, company has low interest coverage ratio बता रहा है और the company has deliver a poor sales growth बता रहा है, ठीक है। तो लो इंटरेस्ट कवरेज रेशो मतलब कंपनी का सेल्स बहुत कम है एज पर इसके लोन के हिसाब से। और the company has deliver poor sales मतलब ख़राब सेल्स हो रहा है पाँच साल से, ठीक है, लगभग पाँच परसेंट नेगेटिव के हिसाब से चल रहा है। और company has low return on equity मतलब रिटर्न अच्छे नहीं कमा रहा है इक्विटी के ऊपर, और लगभग चौदह परसेंट का यहाँ पर लॉस के हिसाब से चल रहा है या डाउन के हिसाब से इसका रिटर्न आ रहा है, ठीक है, तीन साल से। और कंटिंजेंट लायबिलिटी अस्सी हज़ार करोड़ की कंटिंजेंट लायबिलिटी है, ठीक है। और यहाँ पर कंपनी माइट बी या कैपिटलाइजिंग इंटरेस्ट कॉस्ट, मतलब यहाँ पर उनको इंटरेस्ट पे करने के लिए कैपिटलाइज करना पड़ेगा इनका।
ठीक है। और यहाँ पर अर्निंग इंक्लूड अदर इनकम भी है तीन हज़ार आठ सौ बयासी करोड़ का यहाँ पर अदर इनकम भी यहाँ पर बता रहा है। और क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करेंगे तो इसका देखो 2019 में मार्च में तीन हज़ार सात सौ बयासी करोड़ का था, फिर अभी यहाँ पर तीन हज़ार नौ सौ उन्नीस करोड़ का है। मतलब लगभग लगभग यहाँ पर रिवेन्यू देख लो तो एक ही रेंज में यहाँ पर दिख रहा है, तीन हज़ार के ऊपर ही नज़र आ रहा है। और उसके बाद यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ रहा है उनको, जो भी इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ता है तो यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट भी कर रहे हैं दो हज़ार चार सौ नब्बे, दो हज़ार चार सौ बयासी, तो यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट भी ज़्यादा करना पड़ रहा है। और ऊपर से एक्सपेंसेस भी पे करना पड़ रहा है, तो तीन हज़ार दो सौ और ढाई हज़ार ये तो इनके एक्सपेंसेस हैं। थोड़े यहाँ पर एक्सपेंसेस कम होते हुए नज़र आए ये क्वार्टर में। और यहाँ पर फाइनेंसिंग प्रॉफिट देखो, यहाँ पर लॉस में माइनस में मतलब लॉस है यहाँ पर लगभग 2000 करोड़, 1200 करोड़, 1600 करोड़, तो ये लॉस ही लॉस यहाँ पर नज़र आ रहा है कंटिन्यूसली। जस्ट यहाँ पर दिसंबर क्वार्टर में थोड़ा बहुत प्रॉफिट 73 करोड़ का प्रॉफिट नज़र आया। और यहाँ पर फाइनेंसिंग देखो मतलब मार्जिन 51% का लॉस, 32, 43, तो लॉस ही लॉस का यहाँ पर परसेंटेज भी आ रहा है। सिर्फ यहाँ पर 2% का प्रॉफिट इस बार किया है। और अदर इनकम यहाँ पर देखो 367 करोड़, सेवन सिक्स थर्टी, सेवन टू नाइन, तो अदर इनकम भी अच्छा खासा ये कर रही है। और यहाँ पर ज़्यादा किया है 1370, फिर आठ सौ सत्तावन, नौ सौ छत्तीस, अभी सात सौ उन्नीस का इसने 719 करोड़ का अभी प्रॉफिट किया है अदर इनकम। तो अदर इनकम पे ज़्यादा डिपेंड नहीं रहना चाहिए क्योंकि वो मेन बिजनेस नहीं होता, ठीक है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो देखो कंटिन्यूसली 2019 के मार्च में ये कम था, फिर उसके बाद थोड़ा और भी लॉस था यहाँ पर, लगभग 2019 में कंप्लीट लॉस ही था। फिर देखो 2020 से थोड़ा बहुत प्रॉफिट आना चालू हुआ, ठीक है। तो 2020 से थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट आने लगा, अभी 310 करोड़ का ये क्वार्टर में प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। अभी हम इसका इस प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे। 2010 से इसका डेटा यहाँ पर बता रहा है, तो 2010 में देखो 9526 का यहाँ पर उनका रेवेन्यू था और उसके इंटरेस्ट कितना पे कर रही थी वो 7202 करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट कर रही थी, ब्याज दे रही थी। और एक्सपेंसेस देखो 2244 करोड़ के एक्सपेंसेस भी पे कर रही थी। फिर 80 करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट बच रहा था लगभग 1% का। फिर वे वैसे ही इसका सेल्स थोड़ा थोड़ा बढ़ते गया। देखो 11,000 करोड़, फिर 14,000 करोड़, 16,000 करोड़, फिर 18,000 करोड़, 19,000 करोड़, 18,000 करोड़, फिर कम होते गया 2016 से। फिर सत्रह, सोलह हज़ार करोड़, चौदह हज़ार करोड़, चौदह, फिर पंद्रह, फिर चौदह, फिर चौदह हज़ार करोड़ का ही यहाँ पर सेल है।
और इंटरेस्ट पेमेंट देखो 7,200 करोड़ से लगभग इंटरेस्ट पेमेंट थोड़ा बढ़ते गया है। यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट जितना ज़्यादा करना पड़ेगा उतना घाटा ही होता है, तो इंटरेस्ट पेमेंट बढ़ते गया। फिर यहाँ से थोड़ा थोड़ा कम होते होते यहाँ पर 8,500 करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट करने लगा। फिर यहाँ पर एक्सपेंसेस भी देखो 2,200 करोड़ से यहाँ पर एक्सपेंसेस भी बढ़ते गए, ठीक है। यहाँ पर 12,000 करोड़ तक एक्सपेंस चला गया था 2019 में। फिर एक्सपेंसेस थोड़े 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 बहुत कम होते होते फिर 8,836 करोड़ का भी एक्सपेंसेस पे किया। फिर पहले अस्सी हज़ार करोड़ का प्रॉफिट कर, अस्सी करोड़ का प्रॉफिट कर रही थी, अभी देखो लॉस कर रही है दो हज़ार छः सौ करोड़ का लॉस है यहाँ पर। और यहाँ पर प्रॉफिट मार्जिन तो यहाँ पर नेगेटिव में है, पहले एक परसेंट तो था दस साल पहले, दस बारह साल पहले, ठीक है। और यहाँ पर इसका अदर इनकम देखो 966 करोड़ का था, अभी तीन हज़ार आठ सौ बयासी करोड़ का अदर इनकम है। तो जस्ट अदर इनकम की वजह से ये कंपनी प्रॉफिट में नज़र आएगी। देखो सिक्स नाइन्टी एट करोड़ का प्रॉफिट नज़र आ रहा है, नहीं तो ये कंपनी लॉस में ही है कुछ सालों से कंटिन्यूसली। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, पाँच साल से कंटिन्यू लॉस ही ये कंपनी कर रही थी, जस्ट अभी अभी प्रॉफिट करती हुई नज़र आ रही है। उससे पहले प्रॉफिट में थी कंपनी, बट यहाँ पर इसके एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रहे और इंटरेस्ट पेमेंट ज़्यादा हो रहा है, इस वजह से कंपनी ज़्यादा लॉस में नज़र आ रही है। बैलेंस शीट में देखो कंपनी का बोरोविंग देख लो तो सबसे ख़राब चीज़ यही होती कि बोरोविंग होती है तो, तो पहले देखो एक लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ की बोरोविंग थी, ठीक है। और बाद में डेढ़ लाख करोड़ की बोरोइंग हुई, फिर वन लाख सिक्सटी सिक्स करोड़ की, फिर वन एटी टू करोड़ की, दो लाख बीस हज़ार करोड़, दो लाख चौबीस हज़ार, दो लाख चौबीस, दो लाख दस। तो बोरोविंग ही कंपनी के पास इतनी ज़्यादा है बोरो किया हुआ और उस पर इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ता है। तो फ़िलहाल अभी 2021 का यहाँ पर बता रहे हैं तो दो लाख इक्कीस हज़ार का है। तो ज़्यादा से ज़्यादा बोरोइंग होने की वजह से इंटरेस्ट पेमेंट भी ज़्यादा देना पड़ रहा है कंपनी को, ठीक है। तो यही इसका मेन प्रॉब्लम है और बैंक के बैंकों का ये प्रॉब्लम होता ही है क्योंकि उनको बोरो करके ही वो, वो पैसा लोन पे देना पड़ता है लोन से, ठीक है। और अदर कस्टमर्स को जिसको रिक्वायरमेंट है उसी पे उनकी अर्निंग रहती है, बट इसकी अर्निंग यहाँ पर आपने देख ली है। फ़िलहाल जस्ट अदर इनकम से इनका ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, बाकी इनका खुद का बिजनेस से कुछ ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो ये हमने यहाँ पर जो भी डेटा यहाँ पर स्क्रीनर पे बताया वो मैंने बता दिया आपको। अभी मैं आपको इसका थोड़ा टिकर टेप पे दिखा देता हूँ, टिकर टेप इसके बारे में क्या बता रहा है, इसका फाइनल ओवरव्यू मैं दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर टिकर टेप पे हम इसका UCO bank का फाइनल ओवरव्यू देखने वाले हैं। तो UCO bank के बारे में टिकर टाइप क्या बता रहा है, तो इंट्रिंसिक वैल्यू इसके लिए इनसफिशिएंट डेटा है इनके पास। रिटर्न वर्सेस एफडी यहाँ पर ख़राब बता रहा है, मतलब रिटर्न देखो एफडी में करते तो उससे बेटर रिटर्न होते। देखो पाँच साल के रिटर्न तो ख़राब नज़र आ रहे हैं, तो लगभग इससे अच्छा एफडी में कोई इन्वेस्ट करता तो उसको बेटर रिटर्न मिल जाते, कुछ ना कुछ तो अच्छे रिटर्न मिल जाते, लेकिन यहाँ पर इन्वेस्ट करने वाला लॉस में ही जाता। ठीक है, यही बैंक के अंदर भी एफडी करके रखता तो वो प्रॉफिट में होता, लेकिन इसके शेयर खरीदने वाला लॉस में ही जाता। और यहाँ पर डिविडेंड रिटर्न तो कुछ देती नहीं है कंपनी, तो डिविडेंड क्यों देगी, क्योंकि अगर कंपनी का लॉस ही है तो डिविडेंड नहीं देती है। और एंट्री पॉइंट अभी अच्छा बता रहा है, अभी भी एंट्री करके चल सकते हैं, ऐसा यहाँ पर ये बोल रहे हैं। गुड टाइम बता रहा है, क्योंकि शेयर गिरा होता है तभी गुड टाइम होता है किसी भी शेयर में एंट्री करने के लिए। अगर शेयर बढ़ता है तो थोड़ा बहुत गिरने के चांसेस होते हैं। और नो रेड फ्लैग मतलब कंपनी के डूबने के चांसेस नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी ये गवर्नमेंट कंपनी है, गवर्नमेंट के अंडर में है, undertaking company, government undertaking, nationalise bank है। ऑलरेडी प्राइवेट बैंकों को गवर्नमेंट बचा लेती है, तो ये तो खुद की गवर्नमेंट कंपनी है, तो फिलहाल कुछ भी हो ये आगे जाके अच्छा खासा बढ़ेगी। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये शेयर मुझे तो फ़िलहाल अच्छा नज़र आ रहा है, क्योंकि आज नहीं तो कल ये टर्न अराउंड होके अच्छा खासा प्रॉफिट करेगी और कुछ ना कुछ इसका गवर्नमेंट बंदोबस्त करेगी तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। और गवर्नमेंट शेयर में थोड़ा सा स्लो ग्रोथ होता है, तो इसी वजह से शेयर्स बहुत दबे हुए रहते हैं मोस्ट ऑफ गवर्नमेंट कंपनीज़ के। फ़िलहाल आपको ये वन वीक का यहाँ पर रिटर्न्स देख लो तो 3.90 लगभग चार परसेंट का इसने रिटर्न दिया है एक वीक वालों को, और एक महीने के लिए इसने लगभग यहाँ पर एक महीने का लगभग यहाँ पर पाँच परसेंट के आसपास इसने लॉस कराया है। ठीक है, और एक साल वालों को इसने लगभग पंद्रह सोलह परसेंट का इसने प्रॉफिट कराया, लॉस कराया है। तो देखो इस तरीके का, लेकिन देखो कभी-कभी ऐसे मौके मिल जाते हैं कि यहाँ पर ख़रीदो यहाँ पर बेचो, ऐसा भी ट्रेडिंग के ट्रेडिंग वालों को अच्छा खासा मौके मिल जाते हैं प्रॉफिट करने के लिए। लेकिन जो थोड़ा टाइम होल्ड करते हैं ज़्यादा टाइम से, या फिर वो लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म के लिए रखे रहते हैं, ये प्राइस पे लेने वाला, तो उसको लॉस थोड़ा हो जाता है। थोड़ा यहाँ पर प्रॉफिट मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसे गिरने के बाद थोड़ा लॉस हो ही जाता है। बट ऐसे टाइम पे मुझे तो लगता है कोई भी शेयर को देखो ऐसे भाव पे टेन नाइन्टी का था या टेन इसका था तो ख़रीदना ही चाहिए, तो तभी आपको अच्छा खासा और प्रॉफिट हो सकता है। और पाँच साल का अगर रिटर्न देखो तो मैंने दिखा दिया कि ऑलरेडी लॉस किया है, लेकिन मैक्स की बात करेंगे तो मैक्स में देखो लगभग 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 थर्टी नाइन या फोर्टी परसेंट समझ लो कि आपका लॉस होता। मैक्स मतलब बीस साल के अंदर आपको कुछ भी नहीं मिलता। अगर दूसरे कंपनी में किधर पैसा डाल देते तो वहाँ से बहुत सारे रिटर्न मिल जाते। तो कभी-कभी कंपनी का चॉइस करना भी ख़राब हो जाता है, तो सही कंपनी में इसीलिए लगाना पड़ता है और उसके फाइनेंशियल देखते होने पड़ते हैं और हर एक चीज़ फाइनेंशियल पे डिपेंड है, तो फाइनेंशियल देखा करो किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले। और ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अच्छे अच्छे शेयर्स पता चले। और सभी चीज़ें मैं जेन्युइन बताता हूँ, कोई चीज़ें फेक फेक चीज़ें नहीं बताता हूँ। जो शेयर मेरे पास खुद के पास है वही चीज़ें मैं बताता हूँ। और ऑलरेडी कुछ चीज़ें रिस्क के लिए लेता हूँ कि चलो इसमें रिस्क लेके देखते हैं, तो ये छोटे मोटे शेयर्स ले लेता हूँ जिसमें जिसका प्राइस कम है और आगे जाके मल्टीबैगर हो सकते हैं। ये चांस में इसी के वजह से थोड़े ले लेता हूँ, लेकिन इतना भी ज़्यादा इसमें इन्वेस्ट नहीं करता कि चलो यार इसमें लाख दो लाख रुपए लगा दो या और ज़्यादा लगा दो, ये नहीं करता मैं। थोड़े बहुत लेके रखो, शायद ये मल्टीबैगर हो जाए तो और भी अच्छे रिटर्न मिल जाए, ठीक है। इसी को दस गुना बीस गुना होने के राह देखता हूँ, या फिर मुझे लगता है कि यार कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके निकल जाता हूँ। तो ये मेरी स्ट्रैटेजी होती है। कुछ शेयर्स मेरे लॉन्ग टर्म के हैं, कुछ शेयर्स मेरे शॉर्ट टर्म के हैं, कुछ कुछ शेयर्स स्विंग के लिए होते हैं। तो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर मैं दिखाऊंगा और जो भी चीज़ें मेरे खुद के पोर्टफोलियो की वो सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की है। और जो भी मेरा प्रॉफिट होता है, जिसमें मैंने प्रॉफिट किया है, वो भी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, ओनली जेन्युइन इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, कोई भी यहाँ वहाँ के शेयर्स के बारे में बात नहीं करता, जो मेरे खुद के पास है उसी के बारे में बात करता हूँ। और आपके रिकमेंडेशन पे या आपके रिक्वेस्ट पे भी आपके लिए कोई ना कोई शेयर्स के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि आप चैनल से इसीलिए जुड़े ताकि आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, इसी वजह से इसलिए मैं आपके लिए भी वो वीडियो बना देता हूँ जो आपके रिक्वेस्ट के होते हैं। नहीं तो ओनली पोर्टफोलियो के जो मेरे शेयर्स है उसी के बारे में बात करता हूँ और उसी में प्रॉफिट निकाल के आपको दिखाता हूँ, क्योंकि मैं प्रॉफिट करूँगा तभी आप प्रॉफिट करोगे, अगर मैं ही प्रॉफिट नहीं करूँगा तो आप कहाँ से प्रॉफिट करेंगे। और ऑलरेडी आपको टाइम तो पता चल रहा होगा कि अभी टाइम थोड़ा ख़राब चल रहा है मार्केट के लिए, क्योंकि वॉर अभी भी ख़त्म हुआ नहीं है, जिस वॉर के वजह से मार्केट ग्लोबल मार्केट गिर रहा है। तो ग्लोबल गिर रहा है तो हमारा इंडियन कहाँ पीछे रहेगा, तो इंडियन का मार्केट भी गिर रहा है। तो थोड़ा नेगेटिव एनवायरनमेंट चल रहा है, नेगेटिव चीज़ें चल रही है मार्केट के लिए, बट ये नेगेटिव हमेशा पॉजिटिव में कन्वर्ट करो, उसको अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी समझो। मैं तो हमेशा गिरावट का अपॉर्चुनिटी समझता हूँ और थोड़े अच्छे अच्छे शेयर्स ले लेता हूँ। और फिलहाल खुद के ही पोर्टफोलियो के शेयर्स थोड़े और डाउन आ जाते हो, उसको मैं ऐड किया करो, तो मैं तो वही करता हूँ। खुद के पोर्टफोलियो के अगर शेयर्स नीचे आए हैं तो मैं और उसमें एडिशन करते रहता हूँ। उसी के लिए थोड़े पैसे रखना पड़ता है कि कोई शेयर्स और नीचे आए तो उसमें बढ़ोतरी करो और भी उसमें एडिशन करो, जिससे आपको आप प्रॉफिट और मैक्सिमाइज हो जाए। तो वही चीज़ें स्ट्रैटेजी होती है ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट करने की। तो thank you very much for watching my video. Thank you. Video अच्छा लगा है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर कीजिए। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.